Good morning everyone. I am your Hindi teacher Satyabhama from Happy Cambridge School. Students, lesson 6 में आप सभी को कंप्लीट करवा चुकी थी, जिसका नाम था अन्याय का विरोध। ये हमारा हिंदी में कंप्लीट हो चुका है बच्चों। तो आज हम इसका बुक वर्क करने जा रहे हैं। चलिए, और याद रखिएगा ये सारा बुक वर्क आप सभी बच्चों को अपनी हिंदी की बुक में ही फिल करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट है हमारा क्वेश्चन, सही विकल्प पर आपको सही का निशान लगाना है, यानी कि you have to choose right option. अब देखिए फर्स्ट है, लेखक के बच्चों की गवर्नेस का क्या नाम था। गवर्नेस मैंने बताया था, जो बच्चों का देखभाल करते हैं उसे हम गवर्नेस कहते हैं। तो उसका नाम क्या था? जूलिया। सेकंड है, जूलिया को कितनी तनख्वाह पर तनख्वाह पर रखा गया था। तनख्वाह का मतलब क्या होता है बच्चों? वेतन। तनख्वाह का मतलब मैंने आप सभी को समझाया था, वेतन होता है। तो कितने वेतन पे रखा गया था? चालीस रूबल पर। तय तो यही हुआ था ना। अब थर्ड है, जूलिया लेखक के यहाँ कितने महीनों से काम कर रही थी? कितने महीनों से काम कर रही थी वो? दो महीनों से। कोलिया के चार दिन बीमार रहने पर जूलिया ने किसको पढ़ाया? जब कोलिया बीमार हुई थी तो जूलिया ने किसको पढ़ाया था? चार दिन, यानी कि तान्या को। नौकरानी ने किसके जूते चुरा लिए थे? तान्या के। तो बच्चों हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन है उसके आंसर है, पहले में आएगा जूलिया, सेकंड में आएगा चालीस रूबल, थर्ड में आएगा दो महीने, फोर्थ में आएगा तान्या, फिफ्थ में भी तान्या। चलिए अब हम देखते हैं हमारा सेकंड क्वेश्चन, किसने कहा, किससे कहा। इसमें बताना है कि यहाँ पर जो वाक्य आपको दिए गए हैं वो कथन है, यानी कि जो बोले गए हैं, तो या आप कह सकते हैं डायलॉग। तो ये किसने बोले हैं और किससे बोले हैं हमें ये बताना है। तो पहला है जी नहीं, चालीस रूबल महीना। तो ये किसने कहा था? ये कहा था जूलिया ने, मालिक से या लेखक से। देखिए लेखक से और मालिक से ये दोनों ही ठीक हैं, क्योंकि जूलिया जब कोई व्यक्ति किसी के यहाँ काम करता है तो वो उसका मालिक हो जाता है, ठीक है। वैसे तो पूरे पाठ के अंदर कहीं पर भी लेखक शब्द का जिक्र नहीं हुआ है, ना ही मालिक शब्द का जिक्र हुआ है, तो इसलिए दोनों ही ठीक हैं। परंतु यहाँ पर लेखक का प्रयोग आप इसलिए करेंगे बच्चों क्योंकि यहाँ पर जब हमसे सवाल पूछे गए तो वहाँ पर लेखक शब्द का प्रयोग किया गया है, ठीक है। तो इसलिए आप लेखक, मैंने लिखे दोनों ही हैं और रीज़न आपको बता दिया क्यों। तो आप बच्चे जो हैं वो लेखक लिखेंगे और अगर कोई बच्चा मालिक से भी लिखता है तो वो भी ठीक होगा।
अब हम सेकंड देखते हैं, नहीं भाई, तीस, मैंने डायरी में नोट कर रखा है। तो ये किसने कहा था? लेखक ने जूलिया से। थर्ड है, जी नहीं, आपने मुझे कुछ नहीं। तो ये किसने कहा था और किससे कहा था? ये कहा था जूलिया ने लेखक से। फोर्थ है, दिए ही होंगे नहीं, दिए हैं। ये किसने कहा था? लेखक ने जूलिया से। तो इस तरीके से सेकंड क्वेश्चन के जो आंसर हैं वो पहले का है जूलिया ने लेखक से, दूसरे का आंसर है लेखक ने जूलिया से, थर्ड में आएगा जूलिया ने लेखक से और फोर्थ का आएगा लेखक ने जूलिया से। तो इस तरीके से ये आंसर भी आपको अपनी बुक में ही फिल करने हैं। अब हम बात कर लेते हैं बच्चों हमारे क्वेश्चन नंबर थर्ड की, यानी कि रिक्त स्थानों की आप सबको पूर्ति करनी, यानी कि फिलअप है हमारे ये। तो फर्स्ट है हमारा, मैंने अपने बच्चों की डैश जूलिया को अपने पढ़ने के कमरे में बुलाया। किसे बुलाया था पढ़ने कमरे में? गवर्नेस को। सेकंड है, इसलिए मैं खुद तुम्हें डैश देना चाह रहा हूँ। क्या देना चाह रहा हूँ? तनख्वाह। थर्ड है, लेकिन डैश रूबल तभी बनेंगे जब महीने में एक भी नागा ना हुआ हो। तो इसका आंसर क्या आएगा? साठ। जूलिया की आंखों से डैश छल छला गए, तो आंसर आएगा आंसू। फिफ्थ है, तुम्हारे पैसे डैश तुम्हारे साथ अन्याय किया है, तो आंसर आएगा हड़प कर। तो चलिए बच्चों, रिक्त स्थानों के जो आंसर है, पहले का क्या होगा? गवर्नेस, दूसरे का होगा तनख्वाह, तीसरे का होगा साठ, चौथे का होगा आंसू और पांचवे का हड़प कर। तो ये भी आपको अपनी बुक में ही फिल करना है। हमारा फोर्थ क्वेश्चन है, सही वाक्य पर सही का और गलत वाक्य पर गलत का, यानी कि हमारा ट्रू फॉल्स का क्वेश्चन है फोर्थ। तो पहला है, जूलिया बहुत चालाक औरत थी। क्या आएगा? रॉन्ग, क्योंकि जूलिया एक सीधी औरत थी। सेकंड है, लेखक के घर जूलिया को दो बच्चों की देखभाल करनी होती थी। राइट। लेखक जूलिया के पैसे काटकर सही कर रहा था। रॉन्ग, क्योंकि वो तो पैसे काटकर उसके साथ अन्याय कर रहा था। फोर्थ है, पैसे काटने पर भी जूलिया संतुष्ट थी। रॉन्ग, वो संतुष्ट नहीं थी।
ऐसा था या नहीं था बच्चों? तो इसका क्या आएगा? वो संतुष्ट थी, क्योंकि आपको ध्यान होगा, आपने जब पाठ में पढ़ा था बच्चों, तो जब जूलिया ने धन्यवाद दिया था तो लेखक ने उससे पूछा कि तुम मुझे धन्यवाद किस बात का दे रही हो? तो उसने क्या कहा था? उसने ये कहा था कि मैंने अब तक जहाँ पर भी काम किया वहाँ मुझे किसी ने कुछ नहीं दिया, आपने कम से कम कुछ दिया तो सही, क्योंकि उसने, लेखक ने उसे ग्यारह रूबल दिए थे, तो इसलिए वो संतुष्ट थी, वो चुप थी। तो इसलिए यहाँ पर राइट का निशान आएगा, यहाँ पर रॉन्ग नहीं होगा। फिफ्थ है, अपने अस्तित्व को बनाए रखने के लिए हमें कठोर बनना होगा। सही, हमें कठोर बनना होगा अगर हम चाहते हैं कि हमारा अस्तित्व रहे। तो आइए इसके आंसर्स देख लेते हैं। फर्स्ट में आएगा रॉन्ग, सेकंड में राइट, थर्ड में रॉन्ग, फोर्थ में राइट और फिफ्थ में भी राइट। तो बच्चों अब हम देखते हैं हमारा भाषा ज्ञान। भाषा ज्ञान में जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है वो है आपको सर्वनामों को चुनना है और रिक्त स्थानों को पूर्ण करना है। तो देखिए यहाँ पर आपको सर्वनाम शब्द दिए गए, आपको सही सर्वनाम शब्द को चुनना है। पहला है डैश अपना काम आज ही करूँगा, उसका आंसर क्या होगा? मैं। बच्चे ने उत्तर दिया डैश ही शशांक हूँ, यानी कि मैं। अनिल को डैश बुला रहा है, यानी कि कोई। मैं भी डैश साथ चलूँगा, आपके। रवि डैश जा रहा है, कहाँ? तो चलिए इसके आंसर देख लेते हैं हम। पहले में आएगा मैं, दूसरे में भी मैं, तीसरे में कोई, चौथे में आएगा आपके और पांचवे में आएगा कहाँ। अब हम बात करते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की, जिसमें आप सभी बच्चों को दिए गए सर्वनामों का प्रयोग करके वाक्य बनाने हैं। तो स्टूडेंट्स ये क्वेश्चन आप सभी अपने आप करेंगे क्योंकि बहुत ही ईजी है, क्योंकि सेंटेंस मेकिंग है जो आप सभी काफ़ी टाइम से करते आ रहे हैं, इसलिए ये क्वेश्चन आप सभी अपने आप करेंगे। अब मैं बात करती हूँ हमारे थर्ड क्वेश्चन की, जिसमें है दिए गए शब्दों से भाववाचक आपको संज्ञा बनानी है। ये शब्द है, इनसे आपको भाववाचक शब्दों का निर्माण करना है। माता, तो माता का क्या हो जाएगा? मातृत्व। बच्चा से बचपन। चुनना, चुनना से क्या हो जाएगा? चुनाव। मीठा से क्या हो जाएगा? मिठास। नौकर से नौकरी। मित्र का भाववाचक क्या हो जाएगा? मित्रता। पशु, पशु का भाववाचक क्या हो जाएगा? पशुता।
पढ़ना, पढ़ना का भाववाचक क्या होगा? पढ़ाई। ईमानदार, भाववाचक क्या होगा? ईमानदारी। कठोर, तो कठोर का भाववाचक क्या होगा? कठोरता। चलिए हम दोबारा रिपीट करते हैं। दिए गए शब्दों से भाववाचक संज्ञा बनानी है। पहला है मातृत्व, दूसरे का में आएगा बचपन, तीसरे में चुनाव, चौथे में मिठास, पांचवें में नौकरी, छठे में मित्रता, सातवें में पशुता, आठवें में पढ़ाई, नौवें में ईमानदारी और दसवें में कठोरता। ध्यान रखिएगा बच्चों, आप सभी को ये काम जो है आपका वर्क जो है बुक वर्क आपको अपनी बुक में ही फिल करना है। और अगर आपको कोई भी डाउट है, you can drop a voice message on my WhatsApp number students. Now I will rest of my words. Thank you.